हलो एब्रिवन आज किस वीडियों हम बात करने जा रहे हैं वेस्ट फ्रिक्शन के बारे में तो सबसे वेस्ट क्या होता है एक मेटल या बुड का पीस होता है जो कि ट्रेंगुलर और ट्रिपरजर्डल कॉस्टेक्शन होता है और इसको यूज कहां करते हैं लिफ्टिंग ल लगा देते हैं और उसको उपर से आप जैसे कार है या स्कूटर है स्कूटी है तो उसको सब यहां से इस तरह से उतारते हैं इसी तरह से यह लोड करना होता है तो उपर चड़ाते हैं तो यह वेस कहलाता है इस तरह का एवन आपने और इंडस्ट्री में भी आपको देखन analysis analysis में यह आप देखेंगे तो यहां पर पी फोर्स एग्जाइट हो रहा है ठीक है यह surface है आपकी इस कूपर आपका यह base रखा हुआ है इस कूपर यह load है ठीक है तो आप देखो यहां पर यह पी आपने एक direction लगा दिया इस तरह से तो obviously जो friction act करेगा वह यहां पर सब्सक्राइब करेगा यह एफ हो जाएगा ठीक है और यह surface है यह surface इस base कूपर normal reaction offer करेगी ठीक है similarly आप देखो यह load है ठीक है तो यह यह जो surface है यह surface इसको पर reaction offer करेगी इंटर्न यह जो आपका load है यह load भी इसको पर reaction offer करेगा normal direction तो मैं इसको यहां पर बनाता हूँ Alexis का free audit diagram तो यह आप देखो कि कुछ इस तरह से यह base है और यहां पर आप देखो में दूसरा color ममें इसको आपको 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 ड zwischen यह यह is its लिए अँन और यह इस तरह से आप देखो यह아p करेगी आपकी normal reaction और यहां पर यह क्या एक कर रहा है normal action हम क्या करते हैं इन दौनों का एक resultant ले ले तो यहां पर जो resultant है वो resultant है आपका R1 इस resultant को हम नाम दे देते हैं R1 और यह resultant vertical से आपका angle बना रहा है 51 यह phase कौन सा आपका AC है अब यह BC की बात करें हम तो BC को पर क्या लग रहा है आपका P force exit हो रहा है यह आप manually force अप्ले कर रहा है अब यहां पर देखें AB पर है तो आप इसको ऐसा move करा रहा है और यह अपका initial stationary है तो stationary है तो यह क्या करेगा इसको पर friction कैसा exit करेगा इस direction चाहें तो मैं इसको यहां पर उपर बना देता हूं यह इस तरह से friction को exit करेगा ठीक है लेकिन यह हम इसका free order diagram बनाएंगे तो यह क्या करेगा इसने इसको पर reaction कर दिया यह friction इस तरह से exit कर दिया यह क्या करेगा इसको पर friction exit करेगा इस direction लेकिन अब हिम equilibrium किसका गंजिरे करें वेज का तो इसको हम नहीं करें अब यह जो surface यह over करेगी इस सर्फिस पर्पेंडिकुले," Pitts, तो इंटर्ण क्या होगा यह जो लूड है यह इस कूप पर और्फ़र करेगा अपोई ducled अपोऊ डारेक्शन मीनज़ यह जहां पर इस तरह से और्म डारेक्शन यह डिरेक्शन ओफर होगी अब आप देखिए इन दौनों का रेजल्टेंट हम नहीं ले थे हैं यह आपका नॉर्मल एक्शन यह भी यह कौन सी नॉर्मल एक्शन है जो कि आपका यह जो बूर यह आपका जो लोड है ठीक है यह एक्जैट कर रहा है इसके उपर अब यहांपर ह आपका बर्टीकल से एंगल बना रहा है है आपका फाई भर्टीकल बोल सकते हैं बोल सकते हैं नॉर्जल यह फाई वन है तो इसको नाम दिएते हैं विद्ध है और आप देखिए यह दिया भट इसटरें कुछा था तो आप देखोगे यह एंगल अलफा है यह दिया वो कुश्चन में तो यह भी अलफा होगा अब इस कुश्चन को आप दो तरह सॉल कर सकते हैं एक तो हम इकलियूम कंसीडर करके इकलियूम किस तरह से कंसीडर करते है एकलियूम कंसीडर करने में हम देखते हैं जो सिग्मा होता है समीशन ऑफ और बर्टिकल फॉर्स इकलिटु जीरो और जो मूंट होता है वो 0 यहां पर movement का बात नहीं करेंगा और यहां पर horizontal vertical की case में क्या लेंगे हम along the plan लेंगे और perpendicular to plan लेंगे यह फिर direct horizontal vertical की term से हम निकाल सकते हैं ठीक है और दूसरा हम इसको solve करते हैं लामी स्थियोरम से तो सबसे वाले horizontal vertical की case में यह equation बनाना चाहें तो यह आपका R1 है ठीक है मैं लिख देता हूं considering horizontal forces तो horizontal forces को consider करेंगे तो यह क्या जाएगा आपका R1 इसका यह component होगा यह तो जाएगे क्यों इन दोना करें लिख दिया तो यह हो जाएगा आर वन sign 51 यह किस direction में लगेगा आपका इस direction ऐसे ही जाए ऊपर consider कर रहे हैं तो यहां पर क्या आर्टू है तो यह क्या हो जाएगा प्लस आर्टू अब इस case में जो एंकल होगा वहाब इस समझेए यह पूरा यह अंगल आर्वल कंसीर करना ऑब हए यह पूरा अंगल क्या होगा cos लेते हैं cos phai 2 plus alpha ऐसे यह क्या हो जाएगा sin तो यह हो जाएगा r2 sin phi 2 plus alpha equals 0 ऐसे ही हम vertical consider कर सकते हैं considering vertical forces तो vertical forces को जब हम consider करेंगे तो क्या हैगा यह vertical force यहाँ पे तो r1 cos 51 ठीक है दूसरा आप consider कर रहोगे तो यहाँ पर यह आएगा यह उपर की तरफ एक्ट करेगा और यह नीचे की तरफ तो minus r2 cos 52 plus alpha equals 0 ठीक है यहाँ पर हमने plus इसलिए consider किया है क्योंकि यह क्या है दौनो इस direction में component है आपके यह भी इस direction horizontal component भी यह horizontal component इसका होगा है यह भी इस direction वेक्ट करेगा और यह वाला horizontal component है यह भी इस direction इसलिए plus आया है ठीक है अब हम यह दिलामी स्थिर्म लगाएं हाँ यहाँ पर एक चीज़ और होगी यह तो दौनो इस direction लग रहे हैं लेकिन यहाँ पर एक force यह रह गए आपका P तो यहाँ पर इसको लिख सकते है minus P equals 0 ठीक कोछी equation यह बनेगी तो इस दौनों को solve करेंगे तो आपका values आ जाएंगे अब यह दिलामी स्थिर्म लगाना हो यह देखिए और इसको हम आगे exact करें मालू यहाँ पर है और यहाँ पर मैं एक छोटी से vertical line draw कर देता हूं तो vertical से यह कितना angle बना रहा है 5 1 तो मैं यहाँ पर forces so कर देता हूं यह आपका है r 1 और यह angle कितना यह तो कर रहा है यहाँ पर 5 1 ऐसे ही यहाँ पर देखें तो यह vertical से कितना angle बना रहा है यह r 2 alpha plus phi 2 तो यह हो गया आपका दूसरा angle और यह आपका vertical से show कर रहा है कितना angle है यहाँ पर alpha plus phi 2 तीसरा force आपका यह इस तरह से exact हो रहा है यह आपका P है अब यहाँ पर लामी स्थियूरम आप exact कर सकते तो अब लामी स्थियूरम लगाएंगे तो बेसिकली क्या हो जाएगा यह r1 है इधर यह r2 है हम अपोजिट अंगल consider करते हैं तो equation कुछ इस तरह से बनेगी पी अपॉन यह वाला अंगल अब यह वाला अंगल कितना होगा 180-51-alpha-52 यह पूरा 180 है इस 180 में से इसको minus कर देंगे तो आपका यह वाला अंगल है क्योंकि सामने वाला अंगल consider करते हैं तो यह हो जाएगा आपका साइन 180-alpha-51-52 यह आगया पी के टम्स में बाकी के अंगल आपको मालूम है जैसे यह हम इसको consider करते हैं R2 तो R2 को consider करेंगा तो कौनसा अंगल consider करना पड़ेगा आपको यह वाला यह पूरा अंगल तो यह पूरा अंगल कितना हो जाएगा यह आपका 5N है और यह आपका horizontal है यह बड़ेगल है तो यह 90 है और यह 5N है तो यह पूरा अंगल हो गया आपका मैं यह लिख देता हूं 90 प्लस 5N ऐसे ही इसको consider करना है इस पूरे अंगल को यह पूरा अंगल कितना हो जाएगा यह 90 और यह अलफा प्लस 5N तो यह जागा 90 प्लस अलफा प्लस 5N तो अब यह अंगल आपको मालों है तो values देख सकते ना रख तो पी की यह आ गया equals क्या जाएगा यह था हम R2 की बात करें तो R2 की सामने वाल अंगल क्या है यह आपका sin 90 प्लस 5N equal ऐसे ही R1 upon sin 90 प्लस अलफा प्लस 5N तो आपके इस तरह से equation बनेगी इसको मैं दोबारा से अच्छे से लिख देता हूं P upon sin 180 minus alpha minus 51 minus 52 equals R2 upon sin 90 plus 51 equals R1 upon sin 90 plus alpha plus 52 तो यह आपका इस equation से यहां से भी इलामिस theorem से इसको आप solve कर सकते हैं झाल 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 झाल